अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel real beauty secret. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जनाब आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए whitening Formula Cream जो कि बग़ैर किसी नुकसान के है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो जो कि आप देख रहे हैं उससे तो आप डर गए होंगे और कुछ लोग ये यूज़ भी करते होंगे, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि आप इसे यूज़ बिल्कुल भी ना कीजिएगा। इसके ऊपर भी लिखा है कि ये तेज़ तरीन क्रीम है, होम्यो क्योर। और ये लोग बहुत ज़्यादा Formula Cream बना के यूज़ कर रहे हैं। दो ये होम्यो क्योर ट्यूब्स सॉरी क्रीम्स और एक पाउच ग्लूपाटोन का। इसको मिक्स करके एक क्रीम का मिक्सचर बनाते हैं और लोग इसे बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। मैं बहुत सारे रिव्यूज़ इसके देख रही थी और यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस देख रही हूँ और लोग इसे बहुत तेज़ी से यूज़ कर रहे हैं। इवन शॉपकीपर तक आपको यही गाइड करते हैं कि आप ये दो क्रीम्स और एक glupatone का छोटा पाउच लें और आप उसे यूज़ करें, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। कुछ ही दिन में आपकी स्किन की ऊपर वाली लेयर उड़ा देता है और वक्ती तौर पे आपको लगता है कि आपका कॉम्प्लेक्शन फेयर हो गया है, जबकि वो फेयर नहीं हुआ होता, आपके ऊपर वाली स्किन उड़ चुकी होती है और कुछ ही टाइम में फिर आपको डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन और ये वो सब शुरू हो जाता है। तो काइंडली इसको अवॉइड कीजिए। तो आज मैं आपको सेफ़ तरीन एक whitening Formula Cream बताने जा रही हूँ जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, glupatone के मुतल्लिक मैं बात करूँगी। ये एक एक तरह से वाइटनिंग एक्टिवेटर है, एमल्शन भी इसको कहते हैं। तो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी आप पढ़िए। इसको हमने डायरेक्ट किसी भी तरीके से यूज़ नहीं करना, इसे हमने बहुत अच्छे से सेफली एक तरीके से बना के यूज़ करना है जिससे आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगा। तो जनाब हमें Tibet snow cream चाहिए। आप जानते हैं कि ये सदियों से चलती आ रही है, हमारे आ, मतलब माएँ यूज़ करती थी, इवन नानी दादी के दौर से ये क्रीम चल रही है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इवन ये एंटीसेप्टिक क्रीम है, आपके दाग धब्बे छाइयाँ इन सब के लिए भी बहुत अच्छी है। इवन ये एक्ने के लिए भी बहुत अच्छी है क्योंकि ये जो क्रीम है ये ड्राई क्रीम है, मतलब ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छी है। तो हमें Tibet snow cream चाहिए और उसके अलावा glupatone का जो पाउच है छोटा, हमें वो चाहिए। तो आइए इसको यूज़ किस तरीके से करना है आपको वो भी बताते हैं। आपने काइंडली इसी तरीके से यूज़ करना है, जो मैं क्वांटिटी आपको बताऊंगी आपने उसी क्वांटिटी से बनाना है और फिर आपने इसको यूज़ करना है। तो जनाब सबसे पहले तो हमें एक जार चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कोई मेटल वगैरह की प्रोडक्ट या चम्मच ऐसा कुछ भी यूज़ ना करिए। आप इसको प्लास्टिक या कोई क्रिस्टल वगैरह का जार लीजिए, या आप जो भी चीज़ें यूज़ करें क्रिस्टल वगैरह की होनी चाहिए या प्लास्टिक का यूज़ करिए। तो एक चम्मच हमें Tibet snow cream चाहिए। अच्छा, ये जो क्रीम है ये बेसिकली ऑयली स्किन के लिए है। ऑयली स्किन के लिए, एक्नी वाली स्किन के लिए ये क्रीम बहुत अच्छी है और साथ में ये वाइटनिंग का काम भी करेगी, आपकी स्किन पे बहुत अच्छा सा ग्लो भी देगी। तो जनाब दो चम्मच अगर हमारे पास Tibet snow cream है तो एक चम्मच जो glupatone का है वो हमें ये एमल्शन यूज़ करना है। तो इस क्रीम को अच्छे से मिक्सिंग कर लिए। मैं इसको बहुत कम क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि मेरी जो स्किन है नॉर्मल टू ड्राई है। तो ये क्रीम मेरे यूज़ में नहीं आनी, इसको मैंने सिर्फ आपके वीडियो के लिए आ, मतलब तैयार कर रही हूँ, तो इसलिए मैं इसको बहुत कम क्वांटिटी में बना रही हूँ। दो चम्मच अगर आपकी Tibet snow cream है तो एक चम्मच आप लेंगे ग्लूपाटोन का एक चम्मच। तो इसको खूब अच्छे से आपने मिक्सिंग करनी है और ये एक आ, बिल्कुल आ, कह लें कि थिन सी क्रीम टाइप कह लें या लोशन कह लें, ये आपका बन के तैयार हो जाएगा। तो अब हमने इसे यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले आपने फ़ेस को अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद आपने आइस क्यूब लेने हैं फेस पे, या तो आप बहुत ठंडा पानी लेके फ़ेस वॉश कर लें तो या फिर आप फेस पे आइसिंग करिए। उसके बाद हमें कोई सूदिंग लोशन चाहिए, वो हमने वो स्किन पे लगाना है। और आपको पता है सूदिंग लोशन भी एक्ने के लिए बहुत अच्छा है। अच्छा, जब आपने सूदिंग लोशन अच्छे से लगा लिया तो इसने आपकी स्किन को और भी ज़्यादा सेफ़ और सिक्योर कर दिया। आपने जब ये लोशन लगाना है, आपने इसको स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब करना है। एक दो मिनट में आपके ये बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा। देन आपने इसके ऊपर जो आपने अपनी क्रीम रेडी की है आपने वो अप्लाई करनी है और उसके बाद हमने उसको भी अच्छे से अब्जॉर्ब करना है। ये इतनी लाइट वेट क्रीम है कि आप इसे गर्मी में यूज़ करें, दिन में यूज़ करें या इसको रात में यूज़ करें। बस आप इसको डायरेक्ट धूप में ना लगाइएगा क्योंकि एस इसमें एस पी एफ मौजूद नहीं है, सनस्क्रीन मौजूद नहीं है, इसलिए आप इसको इंडोर ही लगाइए। वैसे आप इसे दिन या रात में किसी भी टाइम यूज़ कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, उम्मीद कर रही हूँ कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही होगी। अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मैं जब भी कोई मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव सी वीडियो शेयर करूँ तो उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो जनाब आप देख रहे हैं कि कितने अच्छे से हमारी स्किन में पेनिट्रेट हो गई है और आप देखेंगे पाँच से छः दिन में इसका रिज़ल्ट कितना अच्छा आना शुरू हो जाएगा। आप देखते हैं कि जितनी भी ऐसी इमरजेंसी और क्विक रिजल्ट्स देने वाले होते हैं उसमें स्टीरॉयड मौजूद होते हैं। हमेशा जब भी कब कोई आप अच्छी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो वो थोड़ा टाइम लेती है, तो इसको भी थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इसका रिज़ल्ट देर पा होगा और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो इसका जो इमल्शन का मैं आपको बता रही थी, हम लोग वाइटनिंग कैप्सूल्स वगैरह यूज़ करते हैं, उससे कई गुना बेहतर है कि हम लोग ये इमल्शन यूज़ कर लें। तो जनाब मिलते हैं नेक्स्ट किसी और अच्छे से वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।